मेरा विद्यालय हिंदी निबंध कैसे लिखेंगे, चलिए आपको बताते हैं। पहले डालेंगे रूपरेखा। रूपरेखा में प्रस्तावना, भवन व अन्य सुविधाएं, प्रधानाचार्य व अध्यापक, शिक्षा व्यवस्था, खेलकूद व सांस्कृतिक प्रोग्राम और उपसंहार। इस तरह से रूपरेखा लिख लेंगे क्योंकि ऐसे लिखने से अच्छे नंबर मिलते हैं। फिर हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना। प्रस्तावना में लिखेंगे, हमारे शहर में अनेक विद्यालय हैं। इन विद्यालयों में राजकीय इंटर कॉलेज बाराबंकी एक श्रेष्ठ विद्यालय है। अब देखिए, जहां पर मैंने राजकीय इंटर कॉलेज बाराबंकी बताया है, यहाँ पर आप अपने कॉलेज का नाम बताएंगे और जिस प्रदेश में आप रहते हैं उसका नाम बता देंगे या जिस जिले में रहते हैं उसका नाम बता देंगे। यानी इंटर कॉलेज का नाम और जिला यहाँ पर लिखेंगे अपना वाला। फिर बता देंगे कि एक श्रेष्ठ विद्यालय है। यह नगर के बीच में स्थित है। यहाँ आसपास के सभी छात्र आसानी से आकर शिक्षा ग्रहण करते हैं। नगर के बीच में अगर स्थित है तो आप बताएंगे नगर के बीच में स्थित है, किनारे है तो किनारे बता देंगे। यहाँ पर आसपास के सभी छात्र आसानी से आकर शिक्षा ग्रहण करते हैं, ये लिखेंगे। फिर हेडिंग डालेंगे भवन व अन्य सुविधाएं। तो हमारे विद्यालय का भवन बहुत ही सुंदर है। इसमें 40 कमरे हैं। प्रत्येक कमरा साफ सुथरा एवं हवादार है। अगर आपके विद्यालय में 40 कमरे हैं तो 40 बता देंगे, 50 हैं तो 50 बता देंगे। बताएंगे हमारा विद्यालय बहुत ही सुंदर है और इसमें 40 या 50 कमरे हैं। प्रत्येक कमरा साफ सुथरा व हवादार है। रोशनी का उचित प्रबंध है। प्रत्येक कमरे में 4 पंखे लगे हुए हैं। यानी जितनी भी उसमें चीजें सुविधाएं हैं बढ़ा चढ़ा करके आप निबंध में लिख देंगे। विद्यार्थियों के बैठने के लिए कुर्सियों और मेजों की व्यवस्था है। विद्यालय में एक बड़ा हॉल भी है जिसमें सांस्कृतिक प्रोग्राम वगैरह होते हैं। यानी जहां पर 26 जनवरी का प्रोग्राम होता हो, 15 अगस्त का प्रोग्राम होता हो या कोई भी सांस्कृतिक प्रोग्राम होता हो, उस जगह का नाम लिख देंगे तो बड़ा हॉल है, वहां पर सांस्कृतिक प्रोग्राम होते हैं। एक प्रधानाचार्य का कक्ष है जो पूर्ण रूप से सुसज्जित है। चूंकि प्रधानाचार्य का कक्ष अलग होता है इसलिए बता देंगे कि एक प्रधानाचार्य का कक्ष है। एक कार्यालय है जहां सभी लिपिक अपना अपना कार्य करते हैं। अब कार्यालय में जो बाबू होते हैं वो बैठते हैं, बाबू को लिपिक कहा जाता है, तो लिपिक कहा गया है यहाँ पर, लिपिक अपना अपना कार्य करते हैं। मेरे विद्यालय में एक बड़ा खेल का मैदान है जहां छात्र अनेक खेल खेलते हैं। बड़ा सा खेल का मैदान है, प्लेग्राउंड है, जहां पर सभी लोग खेल खेलते हैं। मेरे विद्यालय में एक जलपान गृह है जहां खाने की वस्तुएं मिलती हैं, जो कैंटीन वगैरह होती हैं उसी को जलपान गृह यहाँ पर बताया गया है, जहाँ पर खाने की वस्तुएं मिला करती हैं। मेरे विद्यालय में 5 शौचालय भी हैं और पीने के पानी की उचित व्यवस्था है। यानी 5 शौचालय हैं जिसको टॉयलेट जाना है वगैरह वगैरह सब करना है, ये सब कर सकते हैं और पीने के पानी की भी उचित व्यवस्था है। फिर हेडिंग डालेंगे प्रधानाचार्य व अध्यापक।
तो मेरे विद्यालय के प्रधानाचार्य श्री राकेश कुमार शर्मा हैं। अब आपके विद्यालय में जो भी प्रधानाचार्य हैं उनका नाम आप श्री आगे लगाएंगे और लिख देंगे। यहाँ पर यही नाम नहीं लिखना है, आपको अपने प्रधानाचार्य जी का नाम यहाँ पर लिखना है। फिर लिखेंगे वे बड़े ही सीधे, सरल व सज्जन व्यक्ति हैं। वे पीएचडी की उपाधि प्राप्त किए हुए हैं। वह सदैव अपने छात्रों के हित के लिए कार्य करते हैं। सभी छात्र व अध्यापक उनकी व्यवहारशीलता व समानता की भावना से प्रसन्न व संतुष्ट रहते हैं। यानी सभी के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, सभी के साथ एक सा व्यवहार करते हैं। समानता का मतलब ये हुआ, इसीलिए सभी छात्र और अध्यापक उनसे प्रसन्न रहते हैं, संतुष्ट रहते हैं। मेरे विद्यालय में सत्तर अध्यापक हैं और सभी अपने अपने विषय में विशेष योग्यता रखते हैं। यानी सभी परिपूर्ण हैं योग्यता से। सभी छात्रों को विशेष परिश्रम से पढ़ाते हैं, मेहनत से पढ़ाते हैं। इसीलिए मेरे विद्यालय का परिणाम नगर के सभी विद्यालयों से अच्छा आता है। फिर हेडिंग डालेंगे शिक्षा व्यवस्था। तो हमारे विद्यालय में तीन हजार छात्र हैं। बताएंगे तीन हजार छात्र हैं। आपके विद्यालय में जितने हैं उतने आप बता सकते हैं। सभी अध्यापक प्रशिक्षण प्राप्त योग्य और परिश्रमशील हैं। घंटी बजते ही प्रत्येक अध्यापक अपनी अपनी कक्षाओं में शिक्षा देने के लिए चले जाते हैं। अपनी अपनी कक्षाओं में जाते हैं, मतलब शिक्षा देने के लिए चले जाते हैं। सभी अध्यापक मेहनत से पढ़ाते हैं। हमारे विद्यालय में हिंदी, गणित, अंग्रेजी, विज्ञान, वाणिज्य आदि सभी विषयों की शिक्षा दी जाती है। यानी इन इन विषयों को पढ़ाया जाता है। मतलब हमारे विद्यालय में एक बगीचा है, यानी गार्डन है, जिसमें तरह तरह के रंग बिरंगे फूल लगे हुए हैं जो मनमोहक हैं और वहाँ सुविशाल वृक्ष भी लगे हुए हैं। जो बगीचा है, गार्डन है, वहाँ पर फूल लगे हैं और बड़े बड़े से वृक्ष भी लगे हुए हैं, जिनकी छाह में बैठकर विद्यार्थी पढ़ते हैं, आराम करते हैं। हमारे विद्यालय में विज्ञान की एक प्रयोगशाला भी है, जहाँ छात्र विज्ञान के प्रयोग करते हैं। विज्ञान के अध्यापक बड़े ही चतुर और कर्मनिष्ठ हैं और छात्रों के लिए हितकारी भी हैं। यानी हमारे विद्यालय में क्या है, प्रयोगशाला है, लैब है, जहाँ पर बच्चे क्या करते हैं कि प्रयोग करते हैं। फिर शिक्षा के दृष्टि से हमारा विद्यालय नगर में श्रेष्ठ है। यहाँ बच्चों के अध्ययन करने की सुविधा का बहुत ही ध्यान रखा जाता है, पूर्ण रूप से ध्यान रखा जाता है और पाठ्य पुस्तकों को पढ़ाने का ढंग बड़ा ही रोचक है। मेरे विद्यालय का रिजल्ट शत प्रतिशत आता है या कह लीजिए कि हंड्रेड परसेंट आता है। फिर हेडिंग डालेंगे खेलकूद। तो हमारे विद्यालय में खेलने के लिए एक बड़ा सा मैदान है और मेरे विद्यालय में समय समय पर खेलकूद व सांस्कृतिक प्रोग्रामों का आयोजन होता रहता है। हमारे विद्यालय में खेलने का बड़ा सा मैदान है, मैंने बताया, और समय समय पर खेलकूद होता रहता है। मेरे विद्यालय में एक खेल प्रशिक्षक हैं जो बहुत ही कुशल व फुर्तीले हैं, यानी खेल को सिखाते हैं। ऐसे शिक्षक हैं जो बहुत ही कुशल हैं, फुर्तीले हैं। वह hockey, cricket, volleyball, badminton, kho kho आदि छात्रों को सिखाते हैं, यानी इन सभी खेलों को सिखाते हैं। संगीत व नृत्य के अध्यापक भी छात्रों को गाने व नृत्य की शिक्षा देते हैं और समय-समय पर सांस्कृतिक प्रोग्रामों का आयोजन भी करवाते हैं। इसके अतिरिक्त छात्रों के मनोरंजन व ज्ञान वृद्धि के लिए भी विभिन्न प्रकार की पत्र पत्रिकाएं, समाचार पत्र आदि की व्यवस्था भी मेरे विद्यालय में है और समय-समय पर हमारे अध्यापक शैक्षिक भ्रमण पर भी छात्रों को ले जाते हैं। आप चाहें तो इनको हेडिंग डाल करके अन्य विशेषताएं हेडिंग डालिए और उसमें लिखेंगे कि प्रतिवर्ष ही वार्षिक बोर्ड परीक्षा में हमारा विद्यालय नगर के प्रतिष्ठित विद्यालयों में सबसे पहला स्थान प्राप्त करता है, यानी जितने भी स्कूल हैं उनमें सबसे पहला स्थान हमारे विद्यालय का है जो बोर्ड परीक्षाएं होती हैं। शिक्षा अध्ययन की दृष्टि से हमारे विद्यालय में एक पुस्तकालय है जिसमें विभिन्न प्रकार की विभिन्न पुस्तकें रखी हुई हैं। स्कूल के खाली घंटों में विद्यार्थी पुस्तकालय में बैठकर उनको पढ़ते हैं, यानी पत्र पत्रिकाओं को पढ़ते हैं, पुस्तकों को पढ़ते हैं। विद्यार्थियों के अध्ययन के लिए सहायक पुस्तकें पढ़ने को घर ले जाने के लिए समुचित व्यवस्था भी है, यानी बच्चे घर भी ले जा सकते हैं पुस्तकों को पढ़ने के लिए। फिर हेडिंग डालेंगे उपसंहार। तो हम परम पिता ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि मेरा विद्यालय इसी प्रकार दिन प्रतिदिन उन्नति करता रहे, यानी हम उस परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हमारा विद्यालय दिन प्रतिदिन उन्नति की ओर अग्रसर होता रहे। इसी के साथ आप सभी लोगों को धन्यवाद।